बंटवारे को लेकर के जो कांग्रेस की अहम बैठक है कल, उस पर भी पूछ लेते हैं उनसे, और नीतीश कुमार को संयोजक बनाने की खबर जो सुबह से चल रही है उस पर भी। आ, सर पहले तो ये बता दीजिए, क्या नीतीश जी को India का संयोजक बनाया जा रहा है और इसको लेकर कल कोई बैठक है, क्योंकि पटना से ये खबर आ रही है सुबह से।
नीतीश जी India गठबंधन के संस्थापक हैं, उसके विचार के संयोजक हैं और उन्हीं के प्रयासों से India गठबंधन अस्तित्व में आया है। पटना की जो पहली बैठक हुई थी, उन्हीं के मैराथन एफर्ट्स थे कि तीसरा मोर्चे का जो निर्माण था वो ध्वस्त हुआ, कांग्रेस पार्टी की एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ी जब उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी के बगैर कोई राष्ट्रीय विकल्प नहीं बन सकता।
अब क्या वक्त आ गया है संयोजक बनाने का, बनने जा रहे हैं?
नहीं, ये सारे जो India के घटक दल हैं वो आपस में निरंतर विचार विमर्श में रहते हैं। ऐसी कोई शुभ घड़ी आती है तो उसका हम स्वागत और सत्कार करें।
क्या चर्चा की गई है कांग्रेस लीडरशिप की तरफ से, नीतीश जी से कोई संपर्क साधा गया है और कल क्या कोई बैठक है?
नहीं, ये कांग्रेस पार्टी के और अन्य दलों के बीच का मामला है, मुझे इसकी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं।
आखिरी बात सर, कांग्रेस में जो आंतरिक कमेटी बनी थी राष्ट्रीय गठबंधन को लेकर के, उसकी रिपोर्ट कल खड़गे जी को सौंपी जाएगी और इसके बाद चर्चा शुरू होगी। बिहार को लेकर के क्या उम्मीदें आप लोगों की और क्या आप मानते हैं कि कब तक सीट बंटवारे पर तस्वीर साफ हो जानी चाहिए?
नहीं, बिहार में बिहार में सीटों के बंटवारे को लेकर के, गठबंधन को लेकर के, नेतृत्व को लेकर के कोई किसी किस्म का विवाद नहीं है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी का पूरा ध्यान बिहार पर है कि किस तरह से गठबंधन में फूट पड़े, किस तरह से सीट।
विवाद तो नहीं है, तस्वीर कब तक साफ हो जाएगी बिहार में?
वहाँ तस्वीर साफ है, हम मिलजुल करके चुनाव लड़ेंगे। आरजेडी, जेडीयू, कांग्रेस और वामपंथी दलों का मोर्चा, सीटों सीटों के बंटवारे पे कोई दिक्कत नहीं आएगी।
एक बड़ी खबर यह आ रही है सर कि पंजाब में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन की संभावना अब ना के बराबर है, क्या इससे India गठबंधन की एकता कमजोर होगी?
दिल्ली और पंजाब के कांग्रेस पार्टी के और आम आदमी पार्टी के जो इस लोकल लीडरशिप है उससे हमारा निवेदन है, और कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी के संयोजक केजरीवाल जी से भी हमारा आग्रह है कि अपने राज्यों के नेताओं को वो विराम लगाएं, वो गठबंधन को लेकर, सीट शेयरिंग को लेकर के कोई बयान ना दें, इससे कटता बढ़ती है। जिस हालत में आम आदमी पार्टी का नेतृत्व को घसीटा जा रहा है, जिस तरह से देशव्यापी अस्थिरता और फेडरलिज्म कमज़ोर हो रहा है, दोनों पार्टी की ऐतिहासिक जिम्मेदारी है इस संकट से बचाने की। लिहाजा दिल्ली में भी गठबंधन हो और पंजाब में भी हो, ये लचीला रुख दोनों पार्टियों को अपनाना चाहिए।
शुक्रिया त्यागी जी बात करने के लिए। तो गठबंधन में सीटों की आ, के बंटवारे की तस्वीर विपक्षी गठबंधन में कब तक साफ होती है उसका इंतजार रहेगा। बड़ी बात केसी त्यागी ये कह रहे हैं, उनकी अपील है कांग्रेस से भी और आम आदमी पार्टी से भी कि दिल्ली के साथ साथ पंजाब में भी गठबंधन को इंटैक्ट रखने यानी बरकरार रखने की कोशिश की जाए। जहां तक नीतीश कुमार को लेकर सवाल है तो कुल मिलाकर के जेडीयू की तरफ से गोलमोल बात साफ गोलमोल बात की जा रही है, लेकिन बातों से ये इच्छा जरूर झलक रही है कि जेडीयू चाहती है कि नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाया जाए। कैमरा पर्सन मान के साथ जैनेन्द्र, ABP news, दिल्ली।